अयोध्या में श्री Ram Janmabhoomi तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने भगवान राम के जन्म स्थान का समतलीकरण तो कर दिया है, लेकिन इस स्थल के करीब स्थित एक शिलापट और कसौटी के स्तंभ को ज्यों का त्यों रखा है। भगवान राम के जन्म स्थान से ठीक पूरब दिशा में तीस सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित यह स्थल एक टीले जैसा दिखता है। इस स्थल पर कसौटी के काले रंग के खंभे के साथ एक शिलापट स्थापित है। कहा जा रहा है कि राम मंदिर ट्रस्ट ने भी फिलहाल इस स्थल से स्तंभ और शिलापट को न हटाने का निर्णय लिया है। रामलला के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने कहा है कि श्री Ram Janmabhoomi परिसर में समतलीकरण के दौरान जो भी अवशेष मिले हैं वे बेहद महत्वपूर्ण और हमारी प्राचीनता का प्रतीक है और श्रद्धालु इन अवशेषों को देखकर भगवान राम के जन्म स्थान पर प्राचीन मंदिर होने के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। इससे उन्हें राम मंदिर की प्राचीनता की स्थिति का आभास होगा। कसौटी के खंभे, शिवलिंग और समतलीकरण के दौरान जो अन्य वस्तुएं निकली हैं वे सभी प्राचीनता के बोधक हैं। आचार्य सत्येंद्र दास ने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले में भी इस शिलापट का जिक्र है। ये भगवान राम के जन्म स्थान होने का प्रमाण देता है। इसी वजह से शिलापट और उसके पास स्थित खंभों को अब तक नहीं हटाया गया। इसी स्थान पर भूमि पूजन किया गया है।
देखिए, जो भी खंभे निकले हैं, जो भी अवशेष निकले हैं वहाँ समतलीकरण में, खुदाई में, वह बहुत ही महत्वपूर्ण है और वह हमारी प्राचीनता का प्रतीक है और उससे हमें ज्ञान होता है कि ये हमारा धरोहर जो भी निकल रहा है यह बहुत प्राचीन मंदिर जो था उसके अवशेष हैं। इसलिए उसको आने वाले यात्रियों को उसका दर्शन कराया जाए, उनको बताया जाए कि ये ये अवशेष निकले हैं उसमें समतलीकरण में। इसलिए इसके पहले जो मंदिर तोड़ा गया था और मंदिर का ये अवशेष हैं, इस दर्शन को दर्शन करके उनको जो प्राचीनता की स्थिति रही वो हमारे आने वाले जो दर्शनार्थी हैं वो दर्शन करेंगे, रामलला का दर्शन करेंगे। और वह जो कसौटी के खंभे निकले हैं, जो शिवलिंग निकला है, जो और वस्तुएं निकली हैं, उनको देखेंगे। ये अवशेष यह प्राचीनता का बोधक है। तो रामलला के साथ साथ जितना भगवान रामलला का दर्शन का महत्व है उससे कम महत्व उसका नहीं है, क्योंकि वो उसी मंदिर का अवशेष है जो प्राचीन मंदिर में जिस मंदिर को देख करके और लोग आकर्षित होते थे और जहाँ भगवान स्वयं विराजमान थे।